दोस्तों ICICI securities stock के अंदर आज हमको काफ़ी शानदार तेजी देखने को मिली है। एंड दोस्तों ये स्टॉक अपने एक ऐसे BREAKOUT लेवल पर आ चुका है। लास्ट 2021 के अंदर जो इसने ऑल टाइम हाई लगाया था उसके बाद से फिर से उस लेवल को ब्रेक करने की प्राइस पर आ चुका है। तो दोस्तों एग्जैक्टली कहाँ पर BREAKOUT होगा, कौन सा लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, क्या स्टॉप लॉस हो सकता है एंड आने वाले टाइम पर स्टॉक के अंदर क्या टारगेट हमारे लिए अचीव हो सकते हैं, इस वीडियो के अंदर इस स्टॉक का कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगा, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, आपको सारी चीज़ें डिटेल में समझ आएगी। एंड दोस्तों आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट है, आप लोगों के लिए मैं फ्री में स्टॉक मार्केट की लाइव क्लासेस स्टार्ट कर रहा हूं एंड कंप्लीटली फ्री होगी, आपसे मैं कोई भी चार्जेस नहीं ले रहा हूं। तो अगर आप क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हो तो सिंपली आप मुझे व्हाट्सअप पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो, WhatsApp Number इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे। सो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो की करते हैं हम शुरुआत। ICICI securities की अगर बात की जाए तो देखो लॉन्ग टर्म में अगर स्टॉक की मैं बात करूँ तो काफ़ी अच्छा स्टॉक रहा है हमेशा। इसका ट्रेंड अभी तक का ट्रेंड देखोगे तो लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा ट्रेंड है और हमेशा पॉजिटिव ट्रेंड में ही ये स्टॉक चलता हुआ हमको नजर आ रहा है। ठीक है, अभी मैं बात करूँ रिसेंट की तो आज हमको ऑलमोस्ट सात परसेंट की स्टॉक के अंदर तेजी देखने को मिली है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि कहाँ पर इसके BREAKOUT होने वाले हैं। उससे पहले हम देख लेते हैं कि रिसेंट में इसके क्वार्टरली रिजल्ट कैसा रहा एंड उस पर हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। अगर इस क्वार्टर की बात करूं तो सोलह सौ इकतालीस करोड़ की सेल हुई, यानी कि लास्ट क्वार्टर से सेल इनकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी हुई है, थोड़ी बहुत ग्रोथ हमको देखने को मिली। सेम प्रॉफिट वाइज बात करें तो प्रॉफिट थोड़ा सा कम हमको होता हुआ यहाँ पर जरूर नजर आया है। बाकी ओवरऑल देखें तो मेजरली कंपनी का माल बिक रहा है एंड इसकी वजह से कंपनी काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही है एंड इसकी वजह से स्टॉक में तेजी भी हमको होती हुई नजर आ रही है। अब हम बात कर लेते हैं इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में कि कौन कितना शेयर इसके अंदर होल्ड करता है, उस पर हम चर्चा कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर अगर मेजरली में बात की जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग 74.65% की है एंड जो कि लगभग पहले भी उतनी ही थी, कोई ज़्यादा इन्होंने खास सेलिंग नहीं करी उसके अंदर। एंड इसके अलावा अगर एफ I S की बात करें तो कहीं ना कहीं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, एफ I S यहाँ पर हमेशा अपना माल इंक्रीज कर रहा है। ठीक है, माल थोड़ा सा बढ़ाता हुआ नजर आया है, कहीं ना कहीं एफ I S अपना इन्वेस्टमेंट कर रहा है। इसी तरीके से डी I S भी देखें तो साढ़े सात परसेंट से कहीं ना कहीं दस परसेंट के आसपास पहुंच गया है। एंड सारा जो माल लिया जा रहा है पब्लिक से माल लिया जा रहा है। पब्लिक के पास पहले ग्यारह परसेंट का था, कम होते होते फिलहाल छः परसेंट पर आ चुका है। तो यानी कि बड़ी पार्टी कहीं ना कहीं माल उठा रही है स्टॉक के अंदर, जिसकी वजह से जिसकी वजह से स्टॉक में तेजी होते हुए नजर आ रही है। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर स्टॉक वाइज कि स्टॉक में किस तरीके से हम काम कर सकते हैं, कहाँ पर BREAKOUT हो सकता है, उस चीज़ को हम समझ लेते हैं। ठीक है, लास्ट टाइम अगर मैं बात करूँ एक बड़ा BREAKOUT कहाँ पर हुआ था, देखो लास्ट टाइम एक बड़ा BREAKOUT इस लेवल पे हुआ था। ठीक है, यहाँ से एक BREAKOUT हुआ था, ऑलमोस्ट स्टॉक डबल हो गया था, काफ़ी अच्छी तेजी हमको देखने को मिली थी, जहाँ पर ये चार सौ वाला स्टॉक कम से कम नौ सौ के आसपास गया था, डबल से ज़्यादा प्रॉफिट दिया था। उसके बाद लंबे समय से स्टॉक साइडवेज खड़ा है और साइडवेज खड़ा है और उसके बाद देखेंगे तो फिर से प्राइस सेम पैटर्न बनाकर फिर से आ चुकी है। जो लास्ट टाइम यहाँ पर पैटर्न बनाया था वो सेम पैटर्न यहाँ पर भी दिख रहा है। तो अगर यहाँ से BREAKOUT Stock के अंदर होता है तो फिर से कहीं ना कहीं ये स्टॉक डबल होने की ताकत ये स्टॉक रखता है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं छोटे टाइम फ्रेम पर रिसेंटली हमको क्या चीज़ें प्लान करनी चाहिए, किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। अगर मैं बात करूँ सबसे पहले कि स्टॉक के अंदर तेज़ी हो रही तो क्या बड़ी पार्टी इन्वॉल्व है या नहीं, तो आप सिंपली देखोगे यहाँ का अगर वॉल्यूम चेक करोगे रिसेंट का, तो यहाँ पर जो बड़ी बड़ी ग्रीन कैंडल दिख रही है इसमें वॉल्यूम देखोगे काफ़ी हैवी वॉल्यूम्स यहाँ पर ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। तो कहीं ना कहीं छोटी बड़ी पार्टी कहीं ना कहीं माल उठा रही है, जिसकी वजह से स्टॉक में हमको तेज़ी भी होती हुई नजर आ रही है। अब हम बात करें इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, कहाँ पर स्टॉक में एग्जैक्टली BREAKOUT होगा उस पर हम बात कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो मेजरली BREAKOUT होने वाला है वो है 900 का लेवल। आज भी देखोगे स्टॉक ने ऑलमोस्ट 880 के आसपास गया, ठीक है, ऑलमोस्ट 880 881 का इसने हाई लगाया और वहां से हमको थोड़ी बहुत सेलिंग होकर फिर से आठ सौ तिरपन पर मार्केट अभी रिसेंटली ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जो इंपॉर्टेंट लेवल है, अगर आप स्टॉक के अंदर मेजरली BREAKOUT पर ट्रेड करना चाहते हो तो आपको ये लेवल ध्यान रखना है 900 का लेवल। अगर स्टॉक 900 के ऊपर निकलता है तो स्टॉक के अंदर एक बड़ी तेजी स्पीड में होने वाली, मार्केट टाइम टाइम वेस्ट यहाँ पर नहीं करेगा, स्पीड में यहाँ पर रॉकेट बन जाएगा स्टॉक और एक शानदार तेजी आपको होती हुई नजर आ सकती है। अगर ये 900 का लेवल होल्ड नहीं करता है एंड अगर यहाँ से अगर सेलिंग आती है तो फिर नीचे की तरफ स्टॉक आ सकता है, ठीक है। तो आपको अगर BREAKOUT होगा तो कहाँ पर होगा, 900 के ऊपर। 900 के ऊपर अगर प्राइस निकली तभी हम इसमें ट्रेड के लिए प्लान कर सकते हैं। अब हम बात करें यहाँ पर आने वाले टाइम पर टारगेट्स क्या हमको देखने को मिल सकते हैं स्टॉक के पैटर्न के हिसाब से। अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे टारगेट्स हमको बनते हुए नजर आ रहे हैं स्टॉक के अंदर। अगर ये स्टॉक में 900 का BREAKOUT होता है तो कहीं ना कहीं ये स्टॉक आपको डबल होता हुआ नजर आ सकता है। लगभग पंद्रह चौदह सौ से पंद्रह सौ आप मिनिमम एक बार छोटा टारगेट आप लेके चल सकते हो, लगभग चौदह सौ के आसपास का, अगर यहाँ से इसमें BREAKOUT होकर मार्केट निकलता है तो, ठीक है। एंड इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, मान लीजिए BREAKOUT नहीं होता है और यहाँ से अगर गिरावट होना स्टार्ट होगी, मान लीजिए स्लो एंड स्टेडी नीचे की तरफ आता है स्टॉक, तो फिर से आपको कहीं ना कहीं इस नीचे वाली ट्रेंड लाइन के ऊपर कहीं ना कहीं प्राइस यहाँ पर आती हुई आपको दिखेगी दिखेगी, इस पर सपोर्ट लेगा। तो हमको सिर्फ BREAKOUT का इंतजार करना है। BREAKOUT है 900 का, वो BREAKOUT होता है तो एक शानदार तेजी स्टॉक के अंदर हमको देखने को मिलेगी। और टारगेट मैं आपको बता चुका हूँ लगभग चौदह के आसपास का आपका फर्स्ट मेजर टारगेट रहने वाला है, ठीक है। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, थोड़ी सी चीज़ें हेल्पफुल लगी होगी। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लो, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, इसी टाइप के वीडियोस आपको यहाँ पर मिलते होंगे। एंड दोस्तों अगर आप क्लासेस अटेंड करना चाहते हो तो इस लास्ट वाले वीडियो को कंप्लीट देख लो, आपको सारी चीज़ें समझ आ जाएगी। इसके बाद मुझे आप व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट कीजिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर।